अस्सलामुअलैकुम, welcome to back my YouTube channel. तो जी अगर व्लॉग पसंद आता है चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को कीजिएगा लाइक शेयर। तो जी मॉर्निंग से ही मैंने अपना व्लॉग स्टार्ट किया था और जी यहाँ पे मंगाए थे हमने शीरमाल। अम्मी ने भी खाना था शीरमाल और अबू ने भी खाना था, तो ये मंगा लिए थे हमने। तो मुदस्सर जी ने नाश्ता नहीं करना था, उन्होंने सिर्फ एक कप चाय ही पीनी थी, तो वो ज़्यादातर सुबह नाश्ता भी नहीं करते। तो यहाँ पे आइस I am sorry शीरमाल नहीं, बंद बंद मंगवा लिए थे। तो फिर अम्मी अबू के लिए ये मंगवाए थे। और जी मैं तो इतना हल्का नाश्ता नहीं करती, तो फिर मैंने अपने लिए बनाया था एक पराठा। तो यहाँ पे जी मैंने पराठा कुछ डिज़ाइनिंग वाला बनाया। तो सादा पराठा खा खा के ना काफ़ी बोर हो गए थे, तो मैंने कहा चले जी आज थोड़ा सा ना डिज़ाइनिंग वाला बनाते हैं। तो फोर नुक्कड़ जो पराठा होता ना, मैंने आज वो वाला अपने लिए बनाया। और जी यहाँ पे आ, गैस बहुत ज़्यादा तेज़ आ रही थी, तो इसलिए ना ये थोड़ा सा ज़्यादा ब्राउन हो गया। वैसे मैं ज़्यादातर ना इस तरह का ही पराठा खाती हूँ जो ज़्यादा ब्राउन हो जाए, क्योंकि ये खस्ता खस्ता होता है तो फिर अच्छा लगता है। और जी साथ मैंने ले लिया था जैम और चाय। तो बस यही मैंने नाश्ता किया था। और जी आज हमने अपने हैंड बैग जो हम बनाते हैं उसका व्लॉग नहीं मैंने बनाया, तो उसका व्लॉग मैंने इसलिए नहीं बनाया क्योंकि सेम ही पीस हैं, सेम ही तरह से वो बनते हैं, तो मैं आपको बार बार एक ही चीज़ दिखाती हूँ तो ये भी सही बात नहीं है, तो इसलिए मैंने वो नहीं बनाया और अपनी रूटीन मैंने आपके साथ शेयर की है, ठीक है। और जी उसके बाद मैंने ये किया नाश्ता। और जी यहाँ पे मैं आपको दिखा रही थी जैम था, जैम मैंने निकाल लिया था और जी पराठा था और साथ चाय थी। तो फिर ये मैंने नाश्ता किया। अच्छा, तो फिर उसके बाद ना ही मैं थोड़ा सा मैं आपको क्लिप दिखा देती हूँ। ये वाले पर्स थे, ठीक है, मुदस्सर जी के दोस्त के थे, काफ़ी देर से आए पड़े थे, मैंने आपको व्लॉग में दिखाया था। तकरीबन इन्हें ना वन मंथ तो हो ही गया है। तो मुझे ठीक करने थे, उनके पास मुदस्सर जी के पास टाइम ही नहीं था। तो फिर मैंने कहा चलें अब ये भी नेकी का काम है, अगर हम किसी का पर्स ठीक कर देते हैं तो हमारी एक नेकी हो जाएगी। तो फिर मैंने बैठ के इन्हें ठीक किया। इनके यहाँ पे ये नगीने निकले हुए थे और कुंडे वगैरह निकले हुए थे, तो फिर मैंने कहा चलें इन्हें बैठ के मैं ठीक करती हूँ, उनकी स्टिचिंग वगैरह करते हैं। यहाँ से इसकी ज़िप वगैरह जो थे टांके वगैरह उधड़े हुए थे। और जी यहाँ पे ये तीन थे और काफ़ी देर से आए पड़े थे, तो मेरे पास भी नहीं टाइम लग रहा था और मैं दस जी के पास भी टाइम नहीं था। तो फिर मैंने कहा कि चलो आज मैंने ठीक कर देती हूँ। तो यहाँ पे जी ये ठीक हो गए थे। एक ये वाला जो था ना बेबी बैग, इसमें जो फ्रंट वाली पॉकेट थी ना उसमें कुंडा ही नहीं डला। मैंने बहुत कोशिश की बट उसमें अगर कुंडा डल भी जाता ना तो उसको स्टिचिंग नहीं होना था, तो फिर मैंने उसमें कुंडा डाला ही नहीं। तो जहाँ से ज़िप वगैरह कटे टांके थे वहाँ पे मैंने स्टिचिंग की, कुंडे वगैरह डाल दिए और रेडी कर दिए थे।
अच्छा तो फिर उसके बाद जी ये मैंने एक वीडियो बनाई थी लूज़ आई शेडो की। तो इसकी वीडियो मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दी हुई है। अगर आपने नहीं देखी ना तो आप विज़िट करना, आपको मिल जाएगी, ठीक है। इसकी मैंने अलहदा ही वीडियो अपलोड की है, इसके रिव्यू मैंने अलहदा ही आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। तो फिर मैंने एक ये वीडियो बनाई, फिर उसके बाद जी मैंने कहा कि चलो अब अपने घर के काम करते हैं। तो फिर उसके बाद मैंने अपने बर्तन धोए, ठीक है। बर्तन बहुत ज़्यादा नहीं थे आज, कम ही थे। तो फिर मैंने कहा चलो आज अपने हम बर्तन भी धो लेते हैं और फिर मैंने अपना कैमरा भी लगा लिया और फिर मैं अपना काम भी स्टार्ट करने लगी। अच्छा तो फिर आ, मैं आपको बता दूं मुझे किचन में ना सबसे ज़्यादा ना अच्छा आ, काम जो है ना वो बर्तन धोने ही अच्छा लगता है। वो इसलिए क्योंकि पानी में गर्मी है ना तो पानी में हाथ डाल डालो ना, हाथ धो, पानी बर्तन वगैरह धो तो गर्मी का एहसास कम होता है। पर सर्दी में ना मुझे ये जो किचन का काम है ना बिल्कुल नहीं अच्छा लगता। तो इसके लिए भी है गीज़र लगा हुआ है, पानी गर्म आ जाता है। बट सर्दियों में ना मुझसे बर्तन नहीं धुलते, बट गर्मियों में ना मुझे ये बड़ा पसंद है बर्तन धोना। अच्छा तो जी फिर मैंने अपने बर्तन धोए हैं, यहाँ पे मैंने अपना किचन साफ़ किया, ठीक है। उसके बाद डिनर की बारी आ गई थी, ठीक है। तो फिर जी मैंने आपको बताया था कल मैंने बनाई थी बैंगन की सब्ज़ी, तो कुछ बैंगन्स पड़े हुए थे तो फ्रिज में, तो फिर मैंने कहा कि चलो आज ना इनके ना हम Pakode बना लेते हैं। तो सब्ज़ी तो कोई भी नहीं खाता और Pakode हैं वो भी कोई नहीं खाता, तो वो फिर भी खाए जाते हैं, खा लेते हैं। तो फिर यहाँ पे ना मैंने कहा कि चलो मैं Pakode बना लेती हूँ। तो बस यहाँ पे फिर मैंने अपना कैमरा लगाया, ठीक है, और फिर मैं अपने Pakode बनाने लगी। और मैं जल्दी जल्दी काम कर रही थी क्योंकि शाम का बहुत ज़्यादा देर हो गई थी और मुदस्सर जी ने भी आ, आ, आने वाले थे। तो फिर मैंने कहा चले मैं उनके लिए अभी डिनर बनाते हैं और हम साथ ही बैठ के करते हैं। अच्छा तो मैंने ना इतने Pakode बनाए, ठीक है, रोटियाँ बनाई हैं, साथ सॉस वगैरह, मैंने सब कुछ तैयारियाँ की हैं। और मेरे हस्बैंड आकर कहते हैं मैं मुझे भूख नहीं है, मैंने खाना खा के आया हूँ। तो उनका यही है, मैं जब भी खाना बनाती हूँ ना तो वो बाहर से खा कर आते हैं। I know क्यों खाते हैं, बट घर का बहुत कम खाते हैं। वो मार्केट जाते तो ज़्यादातर वहीं पे ही अपना खाते हैं, बाहर का खाना उन्हें ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मुझसे बाहर का खाना नहीं खाया जाता, मुझसे और अम्मी अब्बू से ना तो बिल्कुल नहीं खाया जाता। तो हम लोग अपने लिए फिर बना लेते हैं। तो फिर कुछ बैंगन की सब्ज़ी थोड़ी सी फ्रिज में पड़ी थी और कुछ बैंगन थे यहाँ पे, तो फिर मैंने ना बैंगन के ना Pakode बना लिए और इतने कोई मज़ेदार बने थे ना, मुझे तो इतने अच्छे लगे। मैंने तो ऐसे ही खाए ये Baigan ke pakode। तो अभी ये मैंने सिर्फ दो बैंगन के बनाए थे और अभी भी मेरे पास बैंगन पड़े हुए थे और अम्मी कह रही थी तुम इतने ज़्यादा बैंगन लेकर के क्यों आई थी। तो मैं और मेरे हस्बैंड ऐसी ऐसे हम मार्केट गए तो वहाँ से हमने बैंगन ले लिया। अम्मी बैंगन नहीं ना खाती और कोई भी नहीं खाता, एलर्जी हो जाती है ना बैंगन खाने से तो फिर कोई भी नहीं खाता। तो मुझे अच्छे लगते हैं तो साल में एक बार ही हमारे घर में बनते हैं, एक बार की इजाज़त मिली हुई है मुझे। तो फिर मैं दिल खोल के ले आती हूँ तो फिर मैं खाती रहती हूँ। अच्छा तो फिर यहाँ पे मेरे Pakode रेडी हो गए थे, ठीक है, और जी साथ ही सॉस। और यहाँ पे मैं थंबनेल्स के लिए पिक्चर क्लिक कर रही थी और मैं नीचे वाले रूम में चली गई थी जहाँ हम काम कर रहे थे। तो फिर हम सबने बैठ के जी किया डिनर। अच्छा तो फिर उसके बाद जी मुझे आ, आपके साथ अपने स्किन केयर की रूटीन शेयर करनी थी। तो आज ना मेरी ना जो स्किन थी ना काफ़ी ज़्यादा ना डिहाइड्रेट हुई हुई थी, रफ़ हुई हुई थी, गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो फिर उसके बाद जी यहाँ पे मैंने Multani mitti मिट्टी ली, तो ये बड़ी मशहूर है, ठीक है। तो मैंने कहा चलिए इसे अपने फेस पे अप्लाई करते हैं। गर्मियों में ना ये आपके चेहरे पे ना बड़ा अच्छा ग्लो ले आती है, आपके चेहरे से एक्स्ट्रा ऑयल ख़त्म कर देती है, आपका चेहरा जो है वो ब्राइटनेस कर देती है। तो आपके चेहरे में जो एलर्जी हुई होती है वो ख़त्म हो जाती है और आपका चेहरा जो है ना वो एक ठंडा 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 हो जाता है और अच्छा फील करता है। तो फिर मैंने कहा कि चलो मैं इसे यूज़ करती हूँ। अच्छा तो फिर यहाँ पे मैंने ली Multani mitti, ठीक है। और जी इसमें मैंने ऐड किया था यहाँ पे ये वाला सीरम। मैं ज़्यादातर यही इसमें ऐड करती हूँ। वैसे इसमें मैं एलोवेरा जेल भी ऐड कर लेती हूँ, बट जो मेरे घर में लगी हुई है बाज़ार की मैं नहीं यूज़ करती, ठीक है। तो यहाँ पे था एक जी Vitamin E का कैप्सूल, आप इसका नेम पढ़ ले। ये पूरा पत्ता था, ख़त्म हो गया था, तो मैंने कहा कि मुझे ज़्यादा स्पेस नहीं लेनी, तो फिर मैंने काट के एक ही रख लिया। अच्छा तो फिर मैंने इसका मिक्सचर बनाया और अपने चेहरे पर अप्लाई किया। तकरीबन 20 मिनट जब ड्राई हो गया तो मैंने उसे वॉश कर दिया नॉर्मल वाटर से, और मेरे चेहरे पे ना इतना अच्छा एक ग्लो आ गया था, आ, इतना अच्छा मतलब फील हो रहा था कि हाँ चेहरा अच्छा हो गया, साफ़ हो गया। तो आप भी ये ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। आप अपने हिसाब से बना लें, मगर Multani mitti को गर्मियों में ना अपने चेहरे के लिए ज़रूर यूज़ किया करें, ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। मैं यूज़ करती हूँ, इसलिए आपको मैं रेकमेंड कर रही हूँ। इस पर किस तरह से इसे यूज़ करना है इसकी सारी डिटेलिंग लिखी हुई है। तो ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, मुझे बड़ी अच्छी लगती है। तो मैं गर्मियों में तो ये ज़रूर यूज़ करती हूँ, बट हाँ सर्दियों में ना ये बिल्कुल भी यूज़ नहीं होती। सर्दियों में ना ये बिल्कुल भी यूज़ में नहीं है, बट गर्मियों में नहीं बड़ी अच्छा आपके चेहरे पे वर्क करती है। तो जी बस आज का यही एक छोटा सा व्लॉग था। अगर व्लॉग पसंद आता है चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को कीजिएगा लाइक शेयर। अल्लाह हाफिज़।